वॉर्म विल्कम तो मैं चैनल फ़ल दोस्तों जैसा आप स्क्रीन पे देख पारे हो जैसा मैंने आपके सामने फ्लायर दिखाया है ये वीडियो बनाना मुझे लगा थोड़ा सा ज़ाधा ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे हमारे इंवेस्टर्स है जो कि मार्केट में इंवेस्ट करते हैं लेकिन वो थोड़ा सा पैनिक करते हैं इंवेस्ट करने से पहले क्योंकि उनको लगता है कि शेर मार्केट हमेशा थोड़ा सा रिस्की है हमारे लिए एक्विटी में इंवेस्टमेंट करना थोड़ा सा रिस्की है अगर आपको नहीं पढ़ना है अगर आप उतना ज्यादा रिसर्च नहीं करना चाहते हो आप ज्यादा दिमाग नहीं लगाना चाहते हो यहां जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पारे हो mutual fund is something that is for all even if अगर आप equity में invest करते हो diversify करके आप share खरीदो finance का, auto का, bank का, सब का मिला के share लो same way जो investment है वो भी diversified होना चाहिए आपके पैसे shares में होने चाहिए, आपके पैसे bank में fixed deposit में होने चाहिए liquid cash आपके पास होने चाहिए, आपके पास mutual fund होने चाहिए, आपके पास bonds होने चाहिए तो तब जाके वो एक proper diversified portfolio बनता है लेकिन यहाँ पे दोस्तो एक बहुत ज़्यादा questions है लोगों के मन में बहुत ज़्यादा doubt रहता है कि क्या mutual fund में invest करना हमेशा सही है, क्योंकि mutual fund के लिए हमें बहुत सारे चीजे के बारे में गलत concept पता है, हम उतना ध्यान से नहीं research करते हैं तो हमको बहुत सारी चीजों के बारे में पता नहीं होता है तो आज हम वीडियो में बात करेंगे, जैसे आप screen पे देख पारे हो, ऐसे 5 total हम myths के बारे में बात करेंगे जो कि लोगों के दिमाग में है, लोग सोचते हैं कि ये एक problem है अगर हमको mutual fund में invest करना है and उसका क्या मतलब है, उसको हम समझने की कोशिश करेंगे तो चलिए देख लेते हैं, सबसे पहले मैं अगर आपको पता हूँ, जो यहाँ पर पहला point है, जिसको मैं आपके साथ discuss करना चाहता हूँ that point is, one, mutual funds are for experts यह मैंने point इसलिए mention किया है, क्योंकि लोगों को यह लगता है कि mutual fund में invest करने के लिए आपको पहले पूरा market जानना जरूरी है लेकिन यह दोस्तों गलत है, the reason being आप research तो कर लोगे, क्योंकि mutual fund is a basket of many shares, बहुत सारे shares मिलके mutual fund बनते हैं आप research तो कर लोगे, लेकिन जब आप investment करोगे, you are not the one who is putting money directly to the investment, to the fund वहाँ पे एक fund manager है, जो की qualified fund manager है, उसका काम यही है कि देखना, monitor करना, कौन से fund में, कौन से shares perform कर रहे है his work is to manipulate between shares and invest your money into the right bracket तो वो research आपको करने की जरूरत नहीं है, that is why people prefer mutual fund so mutual funds are for experts, यह गलत myth है, लोग इसके बारे में गलत सुचते हैं, गलत जानते हैं, ऐसा कोई नहीं है कोई भी investment कर सकता है, तो यह हो गया पहला myth दूसरा जो myth है, they are the same as direct equity अब लोग यह समझते हैं कि mutual fund में, सब बुर ने कहा है, कि आरे यह तो आप equity में पैसे लगाओ, वहाँ जादा direct पैसे आते हैं mutual fund में लगाओ, ultimately mutual fund वाले भी equity में ही पैसे लगाते हैं, share market में ही पैसे लगाते हैं, तो तो पैसे जो दोनों जगा डूबने के chances हैं लेकिन दोस्तों आपको एक चीज़ समझना पड़ेगा, जो mutual fund है, वो mutual fund बहुत तरह के होते हैं, खाली equity mutual fund नहीं होता है, बहुत सारे mutual fund होते हैं, जो कि government debt में पैसे लगाते हैं, बहुत सारे mutual funds है, जो कि market में नहीं, उसके अलावाद दूसरे financial institute से जहां से पैसे recover करते हैं तो अगर आप investment करना चारे हो, अगर आप mutual fund में पैसे लगाना चारे हो, अगर आपको equity से दूर रहना है, market में नहीं पैसे लगाने है, आप जो भी आपके fund manager है, you can talk with them, you can tell, explain them what exactly your requirement is, how much risk, appetite you have, उस हिसाब से वो आपको suggest कर देंगे, जो तीसरा myth है दोस्तों, you need a large amount of money to invest, य आपके लिए best option है, क्योंकि equity में अगर आप किसी share में 50-100 share खरिते हो, share का दाम माल के चलते हैं बहुत कम है, 50-60 share है, 100 shares करते हो, बने 5-6,000 का आप investment करते हो, जब तक उसमें 15-20% का movement नहीं आता है, you are not making a tangible money, फाइदा आपका उतना नहीं हो रहा है, लेकिन mutual fund में आपका आपका capital है, जैसा आपका risk-taking potential है, जितना आपका खर्च करने का appetite है, जितना आप spending आपका potential है, जितना आप saving कर पाते हो महिने में, उससाब से you can actually configure your SIP, सबसे important चीज़ ये SIP मोडिफाइग किया सकता है, हर महिने आप change कर सकते हो, आप किसी महिने में आपको लगा कि हाँ, अ fourth point, they are meant for long term investments, अभी लोग ये भी बोलते हैं कि mutual fund में return आपको return on investment जब भी आता है, जब आप बहुत लंबे अबधी के लिए investment करते हैं, तो अगर आप bank में पैसे रख रहे हो, fix deposit कर रहे हो, fix deposit में भी long term में return आपको तभी मिलता है, जब आप 5 साल, 10 साल के लिए fix करते हो, ले कुछ emergency आ गया, या फिर आप खुश नहीं हो उस funds के performance है, you can always close that fund, you can sell that units, whatever units are accumulated by that time and you can actually reap the benefits, shares के case में volume जाधा होना चाहिए, वो आपका risk है, लेकिन अगर आप mutual fund में पैसे लाग कर रखते हो, आपको जब मन हो आप तब बेच सकते हो, तो ये भी एक गलत वेमी लोगों के द हम share में by diversify करने, हम bank में हमने ICIC, HDFC ले लिया, हमने tires में Apollo ले लिया, हमने chemicals में सुधर्शन chemical, हमने bank और financials में, हमने LIC housing finance ले लिया, HDFC ले लिया, अधर हमने Tata Motors ले ले लिया, मारुती ले लिया, तो हम diversify करते चलेगा, करते चलेगा, कम से कम, ऐसे करते करते हमारे पास 100-200 shares हो गया है, तब जाके you are touching every node of the market, क्योंकि diversify तो तभी हुआ जब आपके पास सारे business के share हो, हर एक, जितने भी entities है, सबके shares हो, तभी जाके आप कह सकते हो, you have a diversified portfolio, लेकिन mutual fund में, यहाँ पे एक लोग ये भी बोलते हैं कि mutual fund में भी मुझे बहुत सारा लेना पड़ेगा, ता breagrify करना है, हर एक सेक्टर से आप एक लगा सकते हो, एक आपने large cap ले लिया, एक आपने small cap ले लिया, एक आपने medium cap ले लिया अगर आपको लेना है, अपने hybrid fund ले लिया, तो अगर तीन चारal fund ही आप लेते हो, अगर आपने large cap ले लिया तो nifty 50, के sleountry stocks, उसमें investment हो गया तो एक तरह से देखा जाए तो आपने proper diversify कर लिया है लेकिन आपने इतना जाधा investment नहीं किया है तो यह diversification का मतलब यह नहीं है कि लेते जाओ लेते जाओ diversification मतलब है कि आप कितना cover कर पा रहे हो वो एक ही fund हो सकता है कि पूरा market cover कर दे सही fund ढूंडने ही challenge है जिसके लिए again point number one है जिसके लिए fund manager है जिसका काम ही है आपके लिए सही fund आपके requirement के इसाब से ढूंडे तो दोस्तों वीडियो बनाने का मकसद यही था कि investment आपको करना जरूरी है bank में पैसे रखोगे तो bank में पैसे आपको बनेंगे नहीं mutual funds में लगाई है safe bet है equity में अगर आपको लगता है risk नहीं लेना है mutual fund में investment आपको करना चाहिए SIP में investment करें एक बार में ज्यादा पैसा लगाने की जरूरत नहीं है long term के लिए सोचने की जरूरत नहीं है दो साल तीन साल का छोड़ा छोटा horizon रखके invest करें and diversify ज्यादा नहीं करके एक दो multi fund में अब multi cap fund में investment करें वीडियो कंटेंट पसंद आया है दोस्तो चैनल को subscribe जरूर करें ताकि ऐसे relatable content आपको मिलते रहे साथी मैंने अपना social media twitter telegram का link ते रखा है description में अगर आपको regular trade करना है आप interested हो regular trading में मेरे personal trades को follow करना चाहते हो तो मैंने whatsapp का number दिया है description में आप मुझे pink कर सकते हो आगे का instruction मैं आपको वहाँ पर follow कर दो है thank you so much मैं बहुत जल्द हाजिर होता हूँ एक नया करना